अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Sports Baithak में खुशामदीद। तो भाई वर्ल्ड कप हमारे सर पे आ चुका है। जिस जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले ताकि वर्ल्ड कप की खुशियाँ और गम हम आपस में बांट सकें। आज सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें हमारे इंजी भाई the chief selector वो हमारा अट्ठारह रुकनी स्क्वाड अनाउंस करते हैं जो कि इंडिया में जाके पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेगा। मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगा कि जब वो टीम अनाउंस कर रहे थे तो बोल तो वो रहे थे लेकिन अल्फाज किसी और के थे। वैसे ही मैं एक रैंडम क्वेश्चन पूछना चाहूँगा आपसे कि अगर आप किसी टूर पे जाएंगे तो किसके साथ जाना पसंद करेंगे?
यार अगर कुंवारा होऊंगा तो दोस्तों के साथ, शादीशुदा तो जाहिर सी बात है बेगम के साथ ही जाता है बंदा।
और वैसे एक बात है कि हमारी टीम भी जो है इंडिया के टूर पे जा रही है और हमारे जो और हमारे जो कप्तान हैं वो बैचलर भी हैं, तो if you know what I mean.
तो आपका कहने का क्या मतलब है? हाँ
<laughs> बहरहाल जो सबसे पहले हमारे एजेंडे के अंदर शामिल हैं आज के जितनी भी चीज़ें, जो भी कंट्रोवर्शियल सिलेक्शन हुई है उसको हमने थोड़ा सा जो है वो डिस्कस करना है आज। तो शुरुआत हम करते हैं कि भाई ये सिलेक्शन जो है वो किसकी सिलेक्शन है बेसिकली? ये क्या बाबर की सिलेक्शन है या टेक्निकल कमेटी की सिलेक्शन है जिसमें मिसबा और हफीज़ शामिल थे, या फिर ये इन सब का जो है ना मिला जुला आउटपुट है?
यार देखो, मिला जुला आउटपुट तो बिल्कुल नहीं है। अगर मिला जुला आउटपुट होता तो हफीज़ जो है कल जो है मीटिंग के बाद से इस वक्त जो है रिज़ाइन नहीं करा हुआ होता।
हम्म
हफीज़ ने कल ही रिज़ाइन दे दिया, सही है। और जो है ये मुझे लग रहा है कि BABARR AZAM की जो है अपनी जो है ज़िद है, ये जो ये टीम सेलेक्ट हुई है जिससे मैं तो बिल्कुल ना खुश हूँ, ना मुझे ये समझ आ रही है टीम। इनके लिए बस मैं वही बात कहूँगा जो मेरे जहन में एक आ रहा है, इकबाल तेरे शाहीन पुरानी बेगैरती पे उतर आए <laughs> जो थी इनकी, सही है ना, जो जैसी रही थी पुरानी <laughs> बकाया। बस यार अब मेरे पास कुछ कहने को है ही नहीं। अली भाई आप करें यार, क्या बात करें इस पे।
यार वही वाली बात है कि क्या बात करें इस पे, मतलब आप ये तो लग नहीं रहा ना वर्ल्ड कप पे जा रहे हो, ये तो अपना बस एक बस में बैठ के टूर पे चले जाओ। ये टूर वाले हैं सब दोस्त यार, अच्छा भाई तू जा रहा है ला चार सौ तू ले आ, तू आठ सौ ले आ, यूं लेके निकल लिए।
अरे पैसे भी अपने नहीं है इनके, पैसे भी अपने नहीं है।
हाँ इसीलिए तो मनपसंद ले गए, और उसको भी ले गए जो दो साल से टीम में ही नहीं था, जो प्लान में खुद कह रहा है भाई मैं प्लान में, मुझे नहीं लगता मैं प्लान में वर्ल्ड कप के, उसको भी उठा के ले गए।
हाँ, बेसिकली मुझे भी ऐसे ही लग रहा है कि this team selection is on the basis of reputation.
सिर्फ BABARR AZAM, सिर्फ BABARR AZAM ने अपनी हठधर्मी दिखाई है, जिद दिखाई है, और कुछ नहीं है।
हाँ, ये सिर्फ और सिर्फ जो है रेप्यूटेशन और रिलेशन के बेसिस पे टीम सिलेक्ट हुई है और इसका डोमेस्टिक या इंटरनेशनल परफॉर्मेंसेस से कोई ताल्लुक नहीं है।
वही जिस बात पे हम ज़िंदगी भर रो रहे हैं, पिंड पंजाब इलेवन खिला रहे हैं, वही लेके चले गए उठाकर। मतलब आमिर के लिए आप कह रहे हो कि भाई डोमेस्टिक में परफॉर्म करें, टीम में आ जाए, अबे सरफराज परफॉर्म करके दे रहा है, लेके आओ टीम में।
अच्छा, इसके अंदर आप एक चीज़ नोट करें कि ना सिर्फ हफीज़ ने रिज़ाइन किया, उसके अलावा इंजी भाई भी कल होनी थी टीम अनाउंस, लेकिन उस मीटिंग में वो नहीं आए और आज आके बोलते हैं मेरा पर्सनल रीज़न था। लेकिन मुझे लगता है
अबे तो इतनी इम्पोर्टेंट ही नहीं है ना यार, इतनी इम्पोर्टेंट ही नहीं है।
अरे सब झूठ झूठ बात, सही कह रहा है, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। उन्होंने जहमत गवारा नहीं करी है बिल्कुल भी किसी किस्म की। भाई वो या आप सीरियसनेस का वो देखिए ना कि क्या मतलब वो है कि वो
मतलब आपकी वर्ल्ड कप के लिए टीम जा रही है, चीफ सेलेक्टर ही नहीं है आपका मीटिंग के अंदर।
हाँ,
मतलब आप वो ये चेक करें कि वो कितने वो प्रोफेशनल है माशाल्लाह, जो के <laughs> जॉनसा के।
आ, आधी आवाम उनकी, हाँ जोन सा वो आधे जोन से जो है वो आधे स्काइप पे आए हुए हैं, आधे बैठे हुए हैं, आधे हैं नहीं। अबे ऐसे मीटिंग होती है यार।
चलो यार, हफीज हफीज मिसबा का समझ आता है कि बस वो एक वो अपनी राय देने के लिए होते हैं, चलो सही है वो रूम पे आ गए।
लेकिन उनकी राय को भी कोई अहमियत नहीं दी गई,
और तो हफीज मैंने सुना है कि इस टीम से बिल्कुल ना खुश है।
तभी उन्होंने रिज़ाइन दिया है, दो दफ़ा ट्वीट किया है उन्होंने। बहरहाल मैं ये कहना चाहूँगा कि भाई बाबर जो है ना वो इस तरह के कप्तान साबित हुए हैं, अपने आप को उन्होंने ये चीज़ तो उन्होंने मनवा ली है कि भाई मैं ही जो है ना अथॉरिटी हूँ, मैं ही टीम सेलेक्ट करूँगा, जैसे इमरान खान और एम एस धोनी करते थे। सही है, तो अब अगर ये बुरा रिजल्ट देते हैं तो he will only have himself to blame.
अबे तो यार,
सही है, तो अब यही है कि एम एस धोनी और इमरान खान जैसा रिजल्ट भी प्रोवाइड कर दें फिर तो बात है।
यार अल्लाह करे भाई, हम तो कहते हैं यार जीते, दिल से तो हम यही कहते हैं पाकिस्तान जीते।
ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स,
लेकिन अभी जो ये पूरा एशिया कप हुआ है और उसके बाद अब आप फिर वही टीम लेके जा रहे हो, वाइस कैप्टन भी वही लेके जा रहे हो। चलो सही है, आपने शादाब को आप ड्रॉप नहीं कर सकते थे, कॉम्बिनेशन आप नहीं हिला सकते थे, आप ले जाओ, सही है। लेकिन आपने वो सुना है कि वो वाइस कैप्टनसी के ऊपर भी जिद हुई है कि भाई कि उसको वाइस कैप्टन ही रहना है, अगर टीम में भी जाएगा तो वाइस कैप्टन ही जाएगा।
हाँ बिल्कुल हुई है, बिल्कुल हुई है। उसकी अपनी टीम में जगह नहीं बनती है और वो वाइस कैप्टन भी बरकरार।
वो वाइस तो इसीलिए तो वो उसको बचाया हुआ है ना, वाइस कैप्टनसी नहीं बचाया हुआ है टीम में।
ज़का अशरफ ने कुछ अरसे पहले, मेरे ख्याल में एशिया कप या उससे थोड़ा सा पहले, एशिया कप के दौरान उन्होंने ट्वीट किया था ज़का अशरफ ने कि अगर शादाब ने परफॉर्म नहीं किया तो हम ड्रॉप कर देंगे।
हाँ,
कर लो, नहीं कर सके आप।
और वो इतनी जो है ना बेतुकी सी बात कर रहे हैं ज़का अशरफ के भाई हम अब इस तरह से प्लान कर रहे हैं कि हमारा कोई भी बॉलर जो है ना वो अनफिट ना हो। तो अभी इसमें बोला है उन्होंने कि हम लोग जो है ना अब कम से कम लीग्स खिलाएंगे अपने प्लेयर को। अब क्या फ़ायदा भाई जब हमारा सबसे मेन वेपन अनफिट होके बैठा हुआ है अभी NASEEM SHAH, अब क्या फ़ायदा।
एक वो बॉलर जो समझता है कि यार इस अटैक किस तरह करना है, मिडिल ओवर्स में क्या करना है, डेथ ओवर्स में क्या करना है, उस बॉलर को इन्होंने इतना बर्बाद कर दिया है, यानी इतना रगड़ दिया कि वो बेचारा घिस घिस के छोटा हो गया है।
हाँ चलें, कमिंग टू the openers, पहले सबसे पहले फ़खर की सिलेक्शन पे आप क्या कहेंगे भाई कि उनको कैरी किया है फिर से, क्या नाम है आपका बाबर ने। ये वही बात है कि that's the way he plays, कोई आउट हो जाए ना इस तरह का बंदा जो अटैकिंग प्लेयर और that's the way he plays कह के उसके सारे पानी फिर पानी उसको जो है ना मट्टी डाल देते हैं उसके ऊपर कि खैर हो गई कि that's the way he plays. लेकिन भाई फ़खर कंटिन्यूस फेलियर है। आज मैं देख रहा था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मैच के अंदर हर्षा ने काफ़ी तारीफ़ की है अब्दुल्ला शफीक की, तो आपको लगता है कि अब्दुल्ला शफीक को चांस मिलेगा क्योंकि इमाम तो पक्के हैं एज एन ओपनर?
यार मिलना तो चाहिए, ये ना हो उस बेचारे के साथ भी यही करें कि वो जब तक हम वर्ल्ड कप से बाहर नहीं हो रहे उसको बेंच पे बिठा के रखें, फिर उसके बाद उसको एक दो मैचेस दे दें।
हाँ, ऐसे काफ़ी होता रहा है।
ये ऐसे बहुत सारे हुए हैं, ये वाला सीन नहीं होना चाहिए, उसको ट्राई करना चाहिए। और मैं तो बोलता हूँ कि फ़खर के बजाय उसको ट्राई करो।
अली भाई आप क्या कहेंगे?
यार मेरे हिसाब से तो वो वनडे का ओपनर नहीं है, वो टेस्ट में बहुत अच्छा खेल रहा है। वनडे वाला अब जो हमारी मॉडर्न डे CRICKET है उस हिसाब से उस क्राइटेरिया में वो फिट नहीं बैठता है अब्दुल्ला शफीक, लेकिन हम उसको इसलिए ले जा रहे हैं क्योंकि उसने आखिरी मैच में पचास रन मार दिए थे। बस ये हमारा ज़िंदगी भर का है। यासिर हमीद हो, एजाज़ अहमद हो या कोई भी हो, वो आखिरी के एक दो मैच में परफॉर्म कर लें, अगले एक दो साल के लिए पक्के हो गए।
तो उसको मौका ही वो मिला है जिसमें उसने परफॉर्म किया।
बिल्कुल।
लेकिन
अब अब्दुल्ला शफीक ने वो वाली इनिंग भी जो खेली, वो रन बॉल स्ट्राइक रेट उनका बहुत उसमें मेरे ख्याल में कोई ऐसे ही सत्तर वत्तर था।
लेकिन वो तो वो,
उसके बाद जिस शॉट पे वो आउट हुए, वो शॉट एक अजीब, उनको खुद नहीं पता था मुझे क्या खेलना है यार, इस तरह नहीं होता ओपनर आपका। नई बॉल से जब यूं अंदर बाहर आती है ना, तो अब्दुल्ला शफीक पेट पे मुंह पे इधर उधर बॉल खाते हुए दिखेंगे।
आप एक चीज़ नोट करें कि जो है हमारे चीफ सिलेक्टर
फ़खर ज़मान की आप बात कर रहे थे, फ़खर ज़मान आप भी कुछ दिन पहले कह रहे थे, मैं उस पर बहस कर रहा था कि वो बड़े मैच का प्लेयर है, यही बात इंजमाम कह रहे हैं। अबे कौन सा बड़ा मैच आएगा भाई तेरे लिए, क्या बड़ा करके लाए, हाथी हाथी के ऊपर चार हाथी के ऊपर मैच खिलाएं, तुझे समझ नहीं आ रहा।
सौ ओवर का कर दें। मैं
एशिया कप में और कैसे बड़े मैच आएंगे, इंडिया का मैच आया, बांग्लादेश का आया, श्रीलंका का do and die match था, खेल लेता भाई, नहीं सब में आउट हो गए, उसके बावजूद भी नहीं बड़ा। अबे कौन सा बड़ा मैच भाई, फाइनल का इंतज़ार करें, अबे फाइनल तक ले जाने वाला तो बन।
ना नाजरीन फुल बॉयज़ की हटी हुई है इस वक्त, और जो है हम moving on to the next level, हम ये पता करेंगे आपसे कि भाई हारिस के ऊपर जो ये बात हो रही थी कि उनको तो इंटरनेशनल लेवल पे ओ डी आई फॉर्मेट के अंदर बैट भी जो है ना नहीं पकड़ना आ रहा है कि उनको किस तरह से इनिंग को कैरी करना है। आउट होना बुरी बात नहीं है, लेकिन एक बिल्कुल क्लूलेस होकर आउट हो रहे थे वो, तो उसके बावजूद भी जो है सरफराज को as a backup wicket keeper नहीं रखा गया और स्टिल उन्होंने हारिस के साथ कैरी किया।
यार मैं तो ये कहूँगा कि वो मॉडर्न टाइम का जो है ना उमर अकमल है, सही है, वो तबाह बर्बाद होके बाहर जाएगा।
हाँ, एटीट्यूड प्रॉब्लम्स,
बिल्कुल एटीट्यूड प्रॉब्लम्स नहीं है उसके अंदर। अब उसमें है क्या जो एटीट्यूड दिखा रहा है, किस बात का attitude?
T twenty player है बेसिकली वो।
बस वो अबे उसको लीगे खिलाओ भाई, या फिर उसको इधर किसी टूर्नामेंट में डाल दो और उधर बोलो भाई तू अपने पैसे कमा ले, तुझे अल्लाह ने दे दी इज्जत तो तू भाई इतना कर ले। टीम के लायक नहीं है यार वो बंदा, ना उसका एटीट्यूड है ना उसका उसका वो है खेलने का तरीका है वो वाला। अब आप ये देखो ना, सरफराज को देखो, सरफराज ने कितना अच्छा परफॉर्म करा, आप रिजर्व में रख देते यार। आप एक कीपर लेके जा रहे हो टोटल, सही है, और अगर उसके अंदर भी रिजर्व में किसको रखा है, हारिस को। मतलब सिलेक्शन यार बिल्कुल समझ से बाहर है मेरी।
अली भाई
हाँ नहीं, मैं तो हारिस से पहले भी तपा हुआ था, दो चार दिन पहले भी मैं आपको बोल रहा था, एशिया कप में भी बोल रहा था कि वो क्यों है भाई, उसका वही वाली बात है। अगर आप सरफराज और हारिस को देखो तो अब वर्ल्ड कप में सरफराज का बनता है। मैं वही कह रहा हूँ कि वो इंजमाम एक तरफ कह रहे हैं कि आमिर परफॉर्म कर दें आगे डोमेस्टिक में, हम ले लेंगे उनको, हमारे दरवाजे खुले उनके लिए।
हाँ सही,
अबे तो जो खोल रहा है दरवाजे पे तुम्हारे लाते मार रहा है, उसको तो लो अंदर।
पता है आपके पास कोई स्पिनर खेलने वाला ढंग का आदमी नहीं है, एक मिल रहा है उसको लेके नहीं जाऊंगा मैं।
मतलब मैं ये कह, मैं ये कहूँगा, आपने क्या एग्जाम्पल सेट की है कि हमारे कायद आज़म ट्रॉफी की, हमारे डोमेस्टिक की कोई औकात ही नहीं है। सही है, क्योंकि सरफराज फर्स्ट क्लास CRICKET के अंदर मतलब आप टेस्ट मैचेस देख लो जो उसने खेले उसमें परफॉर्म किया उसने, कीपिंग जो उसकी फ्लॉलेस थी।
बिल्कुल ऐसा ही है
अभी कायद आज़म ट्रॉफी में उसने ना सिर्फ रन्स किए हैं बल्कि हाईएस्ट जो है वो विक्टम्स भी हैं उसके विकेट के पीछे, लेकिन आप उसको इग्नोर करके हारिस को लेके जा रहे हो ऑन what basis यार। सिर्फ दोस्ती आ रही है कि वो एज एन ओपनर जो है वो पेशावर ज़ल्मी में कप्तान के साथ खेलता है अपने, ये मुझे समझ से बाहर है। और क्या करे एक इंसान सिलेक्ट होने के लिए, मतलब वो रन्स कर रहा है, विकेट कीपिंग उसकी फ्लॉलेस है, लेकिन वो फिर वही बातें
यार।
दोस्ती
इस
कहने को है कि
करे, दोस्ती करे, कप्तान से दोस्ती करे।
हाँ, इस बात की सबसे जिंदा
वेट लिफ्टिंग करो, बड़ा स्कोप है भाई यहाँ पे।
यार भाई
जिंदा जिंदा मिसाल आपके सामने फवाद आलम है, उसने बीस तीस हज़ार रन बना के दे दिए फर्स्ट क्लास में, उसको फिर भी ये जोन सा भाई लेकर नहीं आ रहे थे टीम में, ज़बरदस्ती परफॉर्म करें परफॉर्म करें। अबे क्या करे, कैसा परफॉर्म करे, क्या वो बिग- क्या बोलूँ अभी, वो पहन के क्या पिच पे डांस करना वो वाला परफॉर्म करके दे दे भाई, कौन सा क्या चाह रहा है भाई तू? परफॉर्मेंस की बात करते हैं यार। आप वही मिडिल ऑर्डर में आपके पास सऊद शकील को आपने ट्राई नहीं किया, पीछे वो एक मीम भी चल रही थी, सऊद शकील कह रहे हैं मुझे BABARR AZAM ने पिच पे आके बताया आप बीमार हैं, तो मुझे तो पता भी नहीं था मैं बीमार हूँ भाई।
आपको बुखार है।
तो वो ऐसे इस तरह से तो चल रहा। अब यार मैं मुझे दो तीन लोग हैं टीम में जो जिनसे मुझे अब नफरत हो रही है कि वो क्यों है यार टीम में, मतलब आप उसमें एक HASAN ALI भी सरे फहरिस्त हैं।
HASAN ALI में नेक्स्ट टॉपिक
अब छिछोर पने के लिए मतलब वो एमजी भाई क्या कह रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, HASAN ALI ने लंका प्रीमियर लीग में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी। कौन सी परफॉर्मेंस दी भाई?
नहीं, लंका में तो उन्होंने दी है।
यानी हमारा क्राइटेरिया लंका प्रीमियर लीग के सेट होगा, यानी सही है।
हाँ, ये ये एक जो है ऑब्जेक्शनेबल चीज़ है
और फिर उसके बाद वो जिंदा दिल आदमी है, टीम को एनर्जी देते हैं। अब कौन सी एनर्जी? पी एम टी लेके घूम रहा है वो, क्या कर रहा है वो, मतलब क्या है यार,
भाई। आप एक चीज़ और नोट करें कि मतलब अभी एशिया
मतलब ये ऐसी छोटी आपे जो है ना, क्या बोलूं मैं अब, ये छोड़ यार, बस आगे बढ़
एशिया कप के अंदर जो है आपने ज़मान खान को लेकर गए, HASAN ALI का नामो निशान नहीं था। सही है, ज़मान खान को आपने एक मैच खिलाया और उसने कुछ गलत नहीं किया उस मैच में, इवन आप उसने बता दिया कि भाई शायद आपके मुल्क का वो बेस्ट डेथ बॉलर है। सही है, ज़मान खान ने ये किया। फिर जब आप वर्ल्ड कप की टीम अनाउंस करते हो तो ज़मान खान जो है रिजर्व में होता है, HASAN ALI वो आपके पंद्रह के स्क्वाड में होता है।
यार। HASAN ALI के बजाय आप आमिर को ले जाते, आप आमिर को ले जाते, इससे तो बेहतर ही है HASAN ALI से यार। डेथ ओवर्स का उसका एवरेज देखो यार।
अच्छा, मुझे मुझे पता नहीं क्यों एक अजीब सी फीलिंग आ रही है कि इसका कहीं ये मतलब तो नहीं है कि थोड़ा बहुत बैटिंग करने वाला भी हमको नंबर नौ पे चाहिए कि नंबर आठ तक अगर कोई,
अब वो तो आमिर फिर इस हिसाब से तो आमिर तो फिर छठे पे खेलेगा
मैं वही कह रहा हूँ ना, ज़मान खान को रिजर्व में रखना और HASAN ALI को मौका देना, इसका क्या वजह हो सकती है? एक ही वजह नज़र आ रही है मुझको, HASAN ALI थोड़े से लप्पे मार लेते हैं तो मतलब हम चाहते हैं कि नंबर नौ पे भी एक आधा आधा अधूरा जो है बैट्समैन मिल जाए।
यार। मुझे तो ऐसा लग रहा है
जो लोग आठ नंबर तक कुछ नहीं कर पाए जो टीम, वो नवे नंबर पे जो है बैट्समैन उनका क्या कर लेगा?
शायद एक आध छक्का मार दे, रन रेट बेहतर हो जाएगा।
तो उस चक्के के लिए आप जमान खान को जो है बिठा दोगे, मेरी तो ये समझ से बालातर है भाई।
यार एक तरह से देखा जाए तो आज के आज तक हम उस बात पे डिस्कस भी करते हैं कि HASAN ALI ने मेरे मेरे भी और बहुत सारे लोगों के हिसाब से सिंगल हैंडेडली आपका सेमीफाइनल ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट मरवा दिया था, कैच छोड़ा था। और अगर आप लोगों को याद हो शाहीन से पहले वाला ओवर भी वही कर रहे थे, और मैंने बोल दिया था कि ये इसकी जो ये पांचवी और छठी बॉल है ना, इस पे मैच का फैसला हो जाएगा।
हाँ, वो भी बुरा किया था उन्होंने।
उन्होंने उस दोनों बॉल पे बाउंड्रियाँ खा ली थी HASAN ALI ने।
और एक और चीज़,
बाईस रन चाहिए थे, उन्होंने लास्ट बॉल पे भी चौका खाया और मैंने कहा यार ये अब मैच ख़त्म हो गया आपका यहाँ पे। HASAN ALI ने वहाँ वो पिटते ही रहे थे, पूरी सीरीज पिटते रहे वर्ल्ड कप में, फिर भी BABARR AZAM ने वहाँ जिद करके उसको खिलाया सेमीफाइनल।
आज से कुछ अरसे पहले HASAN ALI का खुद बयान था कि मैं अपने आप को जो है वर्ल्ड कप की टीम में नहीं देखता हूँ।
हाँ,
A person who is so low on his confidence, यार आप उसको उठाकर वर्ल्ड कप की टीम में ले जाते हो। वही वही वाला मीम याद आ गया मुझको।
वो ना जब ये सेलेक्ट हुआ बाबर ने यूं करा होगा ब्रो।
हाँ हाँ ब्रो, और ये वो बोला होगा मेरी सिलेक्शन हो गई, मैं मुझे लग रहा है मेरी सिलेक्शन हो गई है, ये वही वाला मीम मुझको याद आ गया।
हाँ, ये तो राणा साहब कुछ नहीं कर रहे, खुदा का शुक्र अदा करो, वरना वो भी होते टीम में, कुछ कर देते थे ना।
हाँ, कोई हल्का फुल्का भी कुछ कर देते ना।
वसीम जूनियर क्यों है टीम में?
बस मॉडल, we need models.
वसीम जूनियर, आप बताओ जरा। <laughs> ऐसे ही ग्लैमर आ जाता है थोड़ा सा।
हाँ, थोड़ा सा वो ना पाकिस्तानी प्लेयर थोड़े खूबसूरत लगेंगे इंडिया में जाके।
<laughs>
मतलब क्या किया है उसने यार जो आप उसको लेके चले गए उठाकर?
अच्छा, बस HASAN ALI का मैं बताता चलूँ कि उन्होंने एक साल से कोई ओ डी आई नहीं खेला है, सही है। जून दो हज़ार बाईस में उन्होंने लास्ट ओ डी आई खेला था। उनकी लास्ट दस मैचों की परफॉर्मेंस ओ डी आई की ये है कि उन्होंने पिचासी के एवरेज से सात विकेटें ली हैं। तो आप बताओ कि मतलब एक
उसमें छोटी टीमें कौन सी थी?
वो जो अबे पिचासी अगर छोटी थी बड़ी थी, पिचासी का एवरेज यार।
मैं वो जो वो छोटी टीमों का बता दो थोड़ा सा।
मेरे ख्याल में वेस्ट इंडीज़ और बांग्लादेश भी शामिल थी उसके अंदर, लेकिन उसके बावजूद उनका पिचासी का एवरेज है। तो आप बताओ ज़रा, एक बंदा सोकर उठता है और देखता है उसका नाम आ गया टीम में,
अबे भाई पी एम टी है उसके अंदर, एनर्जी देता है टीम को।
बताया तो है, एनर्जी देता है वो
क्राई
जनरेटर है हमारा।
टीम को, जनरेटर है ना भाई वो।
हाँ, अभी उस दिन मैं आपको कह रहा था यार उस्मान कादिर जो है वो होने चाहिए टीम में, और वो इसलिए क्योंकि वो BABARR AZAM के दोस्त है। आपने कहा ये कौन सा क्राइटेरिया, आज देख लो क्राइटेरिया ही यही है भाई।
नहीं, आपने गलत बताया था, जो BABARR AZAM का ज्यादा करीबी दोस्त है वो- उसके लिए ज्यादा करीबी भी होना चाहिए।
नहीं, बार बार एक बात प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही जाती है कि हमने जो है लिस्ट ए और डोमेस्टिक की परफॉर्मेंस के ऊपर, भाई बाप उसकी वो खेला नहीं है एक अरसे से, जो है आपका HASAN ALI खेला नहीं है। जो डोमेस्टिक के परफॉर्मर्स हैं उन्होंने आप आपने उनको चांस नहीं दिया। इसमें शान मसूद शामिल है, इसमें सरफराज शामिल है, सही है। और आप एक तरफ बोल रहे हो कि हम जो है क्या डोमेस्टिक और लिस्ट ए की CRICKET के ऊपर चांस दे रहे हैं, और दूसरी तरफ आप जो है ना एक लीग के अंदर परफॉर्म करने वाले को चांस दे रहे हो। अजीब बेतुकी कंफ्यूज सिलेक्शन थी, मेरे तो समझ से बाहर है भाई। बहरहाल हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं। आप मुझको ये बताएं कि भाई स्पिनर्स का क्या रोल है भाई यहाँ पे? <laughs> ये मसले मसाइल तो ख़त्म नहीं होके दे रहे। आपका जो वाइस कैप्टन है वो तो इंतहाई जो है ना पिटाई खा रहा है वो हर मैच के अंदर, लेकिन वो वाइस कैप्टन भी है और वो जो है ना अब जो स्पिन भी वही करेंगे। इंडिया की पिचेस के ऊपर जहाँ पे आपको स्पिनर चाहिए वहाँ पे शादाब है हमारे पास, क्या कहेंगे इस बारे में?
उसामा मीर भी है,
उसामा मीर भी है।
उसामा मीर तो है लेकिन शादाब तो खेलेगा ना।
शादाब तो है।
यार आप वाइस कैप्टन को बिठा देंगे क्या?
शायद
कैसे वो इसीलिए तो।
ज़का अशरफ नहीं बिठा सका, मैं क्या बिठाऊंगा भाई।
सोचना भी मना है भाई, वो बाबर के पक्के दोस्त हैं, वो तो खेलेंगे।
हाँ
शादाब के होते हुए और आपके पास नवाज़ है, इनके होते हुए आपको स्पिन डिपार्टमेंट से कोई उम्मीद नज़र आ रही है? क्योंकि आप एक चीज़ नोट करें तो जिस बंदे का बेहतर एवरेज है, जो बंदा परफॉर्म करता आ रहा है आपके डोमेस्टिक के अंदर अबरार, उसको आपने रिजर्व में रखा हुआ है, सही है। और किस बेसिस के आप ऊपर जो है ना आप शादाब को खिला रहे हो?
और वाइस कैप्टन ना बीमार भी नहीं होता कि वो बीमार हो गया बाहर हो जाए वर्ल्ड कप से और फिर आ जाए। यार स्पिनिंग जो हमारा अटैक है ना, हमारा पूरा इस वक्त स्पिन डिपार्टमेंट सबसे हल्का है इस वक्त, यानी ओवरऑल जितनी आप वर्ल्ड कप की टीम देखें ना उसके अंदर सबसे हल्का हमारा है।
हाँ
और मैं उम्मीद करता हूँ कि यार जब जब ऐसे मौके हुए हैं पाकिस्तान के ऊपर कि इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है, अल्लाह के वास्ते भाई कर जाओ परफॉर्म यार, शादाब भाई अब तो कर लो।
हाँ, मेरे ख्याल में ये आखिरी चांस है।
या अबे भाई आखिरी चांस क्या मतलब यार, ये ये भी चांस का वो हकदार नहीं था, अब ये एक और मिल गया है भाई, कर दो परफॉर्म कर दो भाई।
अच्छा मुझे अच्छा एक चीज़ और इंजी भाई की मुझे याद आई, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बोला, जब उनसे इमाद के बारे में सवाल किया गया कि इमाद क्यों नहीं है टीम में, तो उन्होंने बोला उसने एक अरसे से ओ डी आई नहीं खेला, उसकी जो परफॉर्मेंसेज हैं वो टी ट्वेंटी लीग्स में आ रही हैं। और दूसरी तरफ वो बोल रहे हैं कि हम HASAN ALI को इसलिए सिलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि जो है उसने एल पी एल में अच्छा परफॉर्म किया था, हालांकि उसकी कोई जो ओ डी आई परफॉर्मेंसेज नहीं है। तो मतलब आप देख रहे हो कि सिर्फ वहाँ जाके बात हो रही है और जो है उनको पता है कि उनसे कोई सवाल पूछने वाला नहीं है कोई जो।
असल में इंजी भाई बस इन इंजी भाई ना बस ये कर रहे हैं कि वो असल में बोलते हैं ना, देखो झूठ के पैर नहीं होते, सही है, तो वो अब अपने आप को कवर करने के लिए उन्होंने इतने झूठ बोल दिए हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो खुद भूल गए थे उन्होंने पहले क्या कहा, अब क्या कह रहे हैं वो, और वो उसके बाद क्या कहेंगे, अब मुझे खुद समझ नहीं आ रहा यार।
हम्म हाँ, ऐसे ही लगा मुझे।
और एक और चीज़ पे इंजी भाई को चीफ सेलेक्टर की बनाया किसने, क्या किस बिहाफ पे बनाते हैं उनको?
वो हमारे तीन चार लोग हैं, इंतखाब आलम और ये इंजी भाई और ये सब रोल होते रहते हैं।
यार, बोर्ड के मामलात तो हमेशा से यूं ही हैं कि वो दो चार लोग हैं, वो सही कह रहा है, ज़का अशरफ है आपका, और वो एक और कौन, इंतखाब आलम है, मोइन खान, ये आपका क्या नाम है, इंजमाम उल हक, मिसबा, ये यही वकार यूनुस, ये इधर ही घूम रहा होता है सारा मा, मामला जो है ना, इससे हट के निकलता नहीं है।
हाँ एग्जैक्टली। हाँ, ऐसा लगता है इनके पास ये जो है ना खुद ही सुबह उठते हैं और अपना विजिटिंग कार्ड निकालते हैं कि भाई आज से मैं जो है ना चीफ सिलेक्टर हूँ, आज से तुम चेयरमैन हो, आज से मैं
शाह यूनुस खान, हाँ यो
मतलब आप क्या
ये।
आप वो देखो, हाँ
कह रहे हैं, ये हमारा दुग्गल साहब हो गए हैं, ये हमारे सारे, ये हमारी बोर्ड ना हो गया, दुग्गल साहब हो गए।
यूनुस खान, यूनुस खान को एक सही आदमी को बनाया, उसको जैसे ही बनाया उसको हटाने के पीछे लग गए, और हटा भी दिया, एक साल भी नहीं रहे शायद मेरे ख्याल में वो यूनुस खान हटे, उसके बाद वो राशिद लतीफ़ का भी यही सीन हुआ था, और तीसरा कौन था एक बंदा, शाहिद आफरीदी, एक सीरीज के लिए बने सिर्फ।
मुझे लग रहा है जो टीम सिलेक्शन जो है वो परफॉर्म हाँ परफॉर्मेंसेस के बेस पे जो टीम सिलेक्शन कर रहा होता है उसको पहली फुर्सत में फारिग करते हैं भाई।
नहीं नहीं, आफरीदी को तो इन्होंने कहा था, आफरीदी ने खुद नहीं उसको कंटिन्यू करा था।
यहाँ पे
और उसको पता था ना
कौन करेगा?
हाँ हाँ, आफरीदी ने अपनी इज्जत बचाई।
कंटिन्यू कर भी लूंगा दो महीने बाद बोलेंगे घर जाओ, फिर बेइज्जती हो जाएगी। हाँ, इज्जत भाई। वसीम अकरम क्यों नहीं करता? वो खुला कहता है कि नहीं भाई, पंद्रह दिन की कैंपेन करवा लो मुझसे, वर्कशॉप करवा लो, कोचिंग नहीं करूँगा, पता है कोचिंग में आऊँगा करने देंगे नहीं।
आप नोट करें कि how unfortunate is that कि मतलब वसीम जैसा प्लेयर जो है वो बाहर जो है कोचिंग कर रहा है, दूसरी टीमों को जो है ना लीग्स जितवा रहा है, और यहाँ पे वो एक दफ़ा भी कोच बन के नहीं आया ऑफिशियली। तो आप नोट करें कि मतलब हमारा जो है
यार आप इरफान पठान को बनाने वाला वो आदमी है, इंडिया को उसने बहुत सिखाया है, ब्रेडली को सिखाया है, ब्रेडली ने कितनी बार बताया भी है।
हाँ, नहीं उसने बहुत सारे वहाँ पे के के आर जो है उसकी जो है कोचिंग के अंदर दो बार चैंपियन बना है, तो मतलब
हम्म।
ये तो बी जे पी ने अपनी ऐसी की तैसी करा ली, वरना तो वो अभी भी वहीं होते, और मुझे तो लगता है शायद वो भी वहाँ की शहरियत ले लेते।
वो अभी भी वहीं पर ही होते। चलें, बॉयज़ जो है बहुत ही डिसअपॉइंटेड हैं आज, कोई उनके चेहरे पे मुस्कुराहट नहीं है। मुझे तो बड़ा खौफ आ रहा है ये देख के, लेकिन फिर भी शो ख़त्म करने से पहले मैं आखिरा आखिरी सवाल ये पूछना चाहूँगा भाई कि अब भी आपको कोई चांसेस नज़र आते हैं? क्योंकि पूरे जो अभी मैंने जो रिस्पांस देखा है पूरे पाकिस्तान का, वो बड़ा ही नेगेटिव है, बड़ा ही हार्ट ब्रेकिंग है।
यार देखो, उम्मीद तो है ना, अब ऐसे थोड़ी छोड़ सकते हैं कि हाँ नहीं भाई नहीं, वर्ल्ड का वर्ल्ड कप से हार जाए बाहर हो जाए, ये तो नहीं कर सकते ना हम।
ये तो ऑफ कोर्स हम हमारे पास रह ही ये गया सेलिब्रेट करने को, CRICKET ही है।
सही है ना, अब दिल से तो है ही ना, अब दिल से तो पाकिस्तानी है ना यार। अब वो, और पाकिस्तान टीम का फैन होना भी एक बहुत बड़ा जो है ना दिल गुर्दे की बात है भाई।
हाँ भाई।
ये दुनिया वालों सुन लो कि पाकिस्तान टीम का फैन होना भी एक दिल गुर- गुर्दे की बात है। ये हर किसी के बस की बात नहीं है। और ना मैंने देखा है जो बेचारे कमज़ोर दिल के होते हैं वो CRICKET को फॉलो ही नहीं करते, क्योंकि उनमें से आधे तो कार्डियो में होते हैं या फिर मर जाते हैं।
आप क्या कहेंगे अली भाई, कोई चांस नज़र आ रहा है आपको?
यार चांस हमारा कभी ज़िंदगी में नहीं होता किसी भी वर्ल्ड कप में, लेकिन हम वो जैसे अभी उसने केविन पीटरसन ने कहा है कि पाकिस्तान एक थ्रेट है, हम थ्रेट ही होते हैं, उससे आगे हम जा ही नहीं पा रहे, ना पीछे आ रहे हैं, बीच में फंसे हुए हैं कि भाई बम फाड़ देंगे फाड़ देंगे फाड़ देंगे, फाड़ नहीं रहे हम, सेमीफाइनल फाइनल खेल रहे हैं और वहाँ से वापस आ जा रहे हैं, आगे जा नहीं पा रहे।
हाँ
तो उम्मीद नहीं है, लेकिन हाँ वो सही कह रहा है जुबैर, हम सपोर्ट करना छोड़ नहीं सकते, जो भी है जैसा भी है अपना है, सपोर्ट करना है, गलतियाँ खामियाँ हैं उसको उजागर करते रहते हैं <clears throat> कि भाई ये हमें मसला लग रहा है इसको आप सही कर लो अगर कर सकते हो तो, जो कि किया जाता नहीं है।
हाँ, कंस्ट्रक्टिव होती है हमारी क्रिटिसिज्म वैसे ही।
हम्म।
तो भाई ये सीन्स कुछ ऐसे हैं कि पाकिस्तानी जो है वो बड़े नाराज़ हैं इस वक्त, लेकिन है तो टीम पाकिस्तान, तो क्या कर सकते हैं भाई। तो we are mad at you team Pakistan, लेकिन it doesn't mean कि we have stop caring about you. तो होपफुली कि यही टीम जाकर जो है ऐसा परफॉर्म करेगी, क्योंकि this is the last chance as a captain for Babar Azam, he is to.
भाई, मैं तो कहता हूँ हमें गलत साबित कर दो, हमारे मुंह पे जूते भिगो के मारो, अच्छा परफॉर्म करो बस।
हाँ भाई वो तो <laughs> ले लो हमारी।
हाँ हमारी बस सही है।
हम हम बेइज्जत होना चाहते हैं, हमें
तो भाई
हाँ हमें जलील करो भाई।
बेइज्जत करो,
तो भाई हाँ भाई,
परफॉर्मेंस हमारा मुंह बंद करके दो।
हाँ
तो होपफुली BABARR AZAM यही करेंगे यही करेंगे अपनी टीम के साथ जो हमने अभी डिस्कस किया है कि हमारा मुंह बंद करेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान इस वर्ल्ड कप में अपना दूसरा टाइटल लेकर आएगा। होपफुली हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके वर्ल्ड कप हमारे साथ एंजॉय कीजिएगा।
इंशाअल्लाह।
अल्लाह हाफिज़।